हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सत्तू की पूरियाँ। बहुत ज़्यादा टेस्टी खाने लगती है, आप इसे आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे मैंने कैसे तैयार किया है। तो सबसे पहले हम कचौड़ी के लिए यानी कि पूरी के लिए हम सबसे पहले आटा लगाएंगे। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ गेहूँ का आटा। तो मैं यहाँ पर 1.5 कप ले रही हूँ। आप चाहे यहाँ पर तो मैदा का बना सकते हैं, नहीं तो आधा आधा क्वान्टिटी में आप ले सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और साथ ही यहाँ पर डालेंगे हम 2 बड़े चम्मच से ऑयल मोयम करने के लिए। और थोड़ा अच्छा फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ kala Jeera थोड़ा सा। साथ में यहाँ पर डालूंगी 1 छोटी चम्मच से 1 चम्मच यहाँ पर मैं डाल रही हूँ अजवाइन। तो यहाँ पर हम हल्का सा मिक्स करके डालेंगे इस तरह से क्रश करते हुए। अब हम सभी को पहले अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो हमें यहाँ पर तेल और आटे को अच्छी तरह से मिक्स करना है। आप यहाँ पर चाहे तो फ्रेंड्स यहाँ पर आधा तो क्वांटिटी में आटा और मैदा ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ गेहूँ आटा से रेडी करने वाली हूँ। तो हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आटा का डो रेडी करेंगे। बिल्कुल हमें यहाँ पे सॉफ्ट डो बना के रेडी करना है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे बना रही हूँ। तो मैं इस पूरी में बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊंगी फ्रेंड्स, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और हमेशा इसे बनाना पसंद करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर डो को अच्छी तरह से रेडी कर लिया है। तो मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो बना के यहाँ पर रेडी किया है। अब इसे हम रख देंगे 15 से 20 मिनट के लिए, इसे अच्छी तरह से सेट होने के लिए। तब तक हम सत्तू की तैयारी करते हैं। तो मैंने एक छोटा सा बाउल में ले रही हूँ आधा कप सत्तू, स्वाद अनुसार नमक और साथ ही मैं यहाँ पर डालूँगी थोड़ा सा चिली पाउडर, 1 पिंच हींग डालेंगे, इससे अच्छा स्वाद आता है। और 1 बड़ा चम्मच से मैं यहाँ पर डालूंगी अचार के मसाले, जो आम के अचार में तेल मसाले जो बच जाते हैं ना, वो वहाँ पे यूज कर रही हूँ। अगर अचार के मसाले नहीं है, अचार के तेल नहीं है तो कोई बात नहीं, यहाँ पर आप नींबू का जूस भी यहाँ पर 1 बड़े चम्मच यहाँ पर यूज कर सकते हैं, उससे भी ज़्यादा टेस्टी खाने में लगेगी। और 2 बड़े चम्मच से मैंने यहाँ पर टमाटो केचप डाल के अच्छी तरह से मिक्स किया है और थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो बस मैंने यहाँ पर सत्तू का यहाँ देखिए स्टेपिंग ये रेडी कर लिया है। न ज़्यादा गीला रखा है न ज़्यादा सूखा रखा है, बिल्कुल इस तरह से। उसके बाद मैं यहाँ पर आटा को छोटे छोटे गोले बना कर रेडी करूँगी। तो आप यहाँ पर जितना बड़ा साइज़ की पूड़ी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से यहाँ पर आप गोला बना सकते हैं। और सब इसी तरह से आटा का गोला बना के रेडी करेंगे। अब हम आटा के लोई में स्टेपिंग सत्तू का करना शुरू करेंगे। तो अब बस इस तरह से हाथों में उठा के इस तरह जैसे कटोरी का आकार होता है उस तरह से आप बना लेंगे। और 2 या 3 चम्मच यहाँ पर सत्तू स्टेपिंग हम रखेंगे। यहाँ पे आप यहाँ पर सत्तू कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर एक बड़ा चम्मच से डाल रही हूँ। आप इसे हम धीरे धीरे करते हुए इसे हम बंद करेंगे बिल्कुल इस तरह से। तो बस मैंने यहाँ पर इसे अच्छी तरह से बंद कर दिया है। बस सभी को हम इसी तरह से भर के रेडी करेंगे। और मैंने यहाँ पर सभी को बना के रेडी कर लिया है। अब हम चलते हैं बेलने के प्रोसेस में। तो उसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा लगा रही हूँ चकले में ऑयल ताकि चिपके नहीं। यहाँ पर सूखे आटा का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। तो हम यहाँ पर हल्का सा हाथों से इस तरह से प्रेस करेंगे। उसके बाद हम बेलना शुरू करेंगे। तो पूरी को यहाँ पर नहीं ज़्यादा पतला रखना है, नहीं ज़्यादा मोटा रखना है। तो देखिए मैं यहाँ पर ज़्यादा नहीं इसे बेल रही हूँ।
बस इस तरह से मैंने हल्का सा यहाँ पे मोटा रखा है, बिल्कुल इस तरह से। चलिए मैं आपको दूसरी वाली फिर से दिखाती हूँ। बस मैंने यहाँ पर तेल लगाया है, हाथों से प्रेस किया है, उसके बाद हम बेलना शुरू करेंगे। तो जब भी आप पूरियाँ बनाएं फ्रेंड्स, आप यहाँ पर तेल का इस्तेमाल करें, सूखे आटे का बिल्कुल इस्तेमाल यहाँ पर नहीं करना है आपको, नहीं तो तेल में जाते ही जल जाएंगे सूखे आटे, इसलिए आप यहाँ पर तेल को यूज करना है। सभी को मैंने बेल लिया है, तेल मैंने पहले गर्म करके रखा है। बस अब हम पूरियाँ फ्राई करना शुरू करेंगे। तो ध्यान रहे फ्रेंड्स, यहाँ पर तेल को मैंने अच्छी तरह से पहले गर्म कर लिया था, उसके बाद मैंने गैस को लो टू मीडियम रखा है। हल्की हल्की आंचों में पूरी जब फ्राई होगी तो बहुत अंदर तक अच्छी तरह से पकेगी। तो देखिए मैं यहाँ पर हल्का सा प्रेस करते हुए पूरी को फुला दिया है और जैसे एक तरफ ब्राउन हुए हैं ना, उस तरह दूसरी तरफ भी हम सेम इस तरह से ब्राउन करके ही निकालेंगे। तो देखिए पूरी फूल चुकी है, इसे हम निकाल देंगे। दोनों तरफ से मैंने इसे अच्छी तरह से पकाया है। सभी को हम इसी तरह से बनाकर रेडी करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म यहाँ पे sattu puri बनके रेडी हो चुकी है। आप इसमें जो भी अपना मनपसंद सब्जी हो इसमें आप खा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। बहुत आसान तरीके से मैंने इसे बताया है, आप इसे बनाइएगा ज़रूर, बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे, साथ में बड़े को भी आएंगे। तो मैं मिलती हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।